नमस्ते, All Rounder Renu में आपका स्वागत है। आज मैं बताने जा रही हूँ चॉकलेट कुकीज़ की रेसिपी। उसके लिए चाहिए 100 ग्राम मैदा, और मैंने डेयरी चॉकलेट लिया है, ऐसा 20 रुपये वाली 2 पैकेट लिया है। आप चाहें तो कोई भी चॉकलेट ले सकते हैं। और छोटी कप से आधा कप दूध लिया है, और चीनी लिया है 1.5 चम्मच, और स्वाद के अनुसार नमक आधा चम्मच करीब, और ये डेयरी मिल्क चॉकलेट है, और हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर, और मोयाम के लिए 1 से 1.5 चम्मच घी। अब एक एक करके सबको मिक्स करेंगे। पहले मोयाम देंगे। अब आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, और ये 1.5 चम्मच चीनी पाउडर है, चीनी को मैंने मिक्सी में पीस लिया है। अब दूध के साथ इसे गूँथेंगे। गूँथ के अब ये डो तैयार हो गया है। मैंने इसमें घी मोयाम के लिया था, आप चाहें तो बटर भी ले सकते हैं। अब इसे फ्रिज में 15-20 मिनट के लिए रख देंगे। 15-20 मिनट के बाद अब मैंने डो को निकाल लिया है। अब हम इसे रोटी की तरह बेलेंगे। रोटी की तरह बेलने के बाद इस तरह का मोटा लेना है, रोटी से थोड़ा सा ज़्यादा। अब इसे हम चौकोर टुकड़ा में काटेंगे। इस तरह करके चौकोर टुकड़ा में काट लेंगे। अब इस चौकोर टुकड़ा में पहले चारों तरफ से थोड़ा पानी लगा देंगे, ताकि जब हम इसे मोड़े तो खुले ना। और इसमें चॉकलेट डाल देंगे और इस तरह करके मोड़ना है, इधर से भी मोड़ना है, इधर से भी मोड़ना है। चारों कोना को मिला लेंगे और इस तरह इस तरह करके मोड़ेंगे।
अब इस तरह का कुकीज़ बना लेंगे और इसे 180 डिग्री पर 20 से 25 मिनट के लिए बेक करेंगे ओवन में।
बोलिए।
अब इसे 180 डिग्री पर 20 से 25 मिनट के लिए बेक करने के लिए रख दिए। बेक करते समय 15 मिनट के बाद आप चेक करते रहें। मेरे पूरे 25 मिनट लगा है बेक करने में। अगर ओवन नहीं है तो हम तेल में भी इसे फ्राई कर सकते हैं मध्यम आंच पर। अब हम फ्राई कर रहे हैं कुकीज़ को, उल्टा देंगे, ध्यान रखिएगा। उसके बाद कम आंच कर देना, एकदम स्लो में कर देना है। 1 मिनट तक और रखिएगा, फिर निकाल लेना है। अब हम इसे निकाल लेंगे। आप कुकीज़ के ऊपर चाहे तो चॉकलेट सिरप डालकर भी खा सकते हैं। ये 3 कुकीज़ तेल में फ्राई किया हुआ है और ये सब बेक किया हुआ है। अगर आपको chocolate cookies की रेसिपी अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, subscribe करें, कमेंट्स करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।